जी तो आज की क्लास शुरू करते हैं। <clears throat> आज की क्लास नंबर है फोर और आज की क्लास में हम जो वर्ल्ड मैप का रीजन पढ़ेंगे वो है मिडिल ईस्ट। तो कुछ रिकेप करने के लिए मैं आपको बता दूं कि हमने प्रीवियसली जो है सेंट्रल एशिया कवर किया है, साउथ ईस्ट एशिया कवर किया है, साउथ एशिया कवर किया है और आज जो है हम कौन सा रीजन जो कवर करेंगे वो है मिडिल ईस्ट। तो सबसे पहले तो ये जान लें कि इसको मिडिल ईस्ट क्यों कहा जाता है। As the name suggest, Middle East किसके मिडिल में है और ये इसको क्यों मिडिल ईस्ट क्यों कहा जाता है और मिडिल ईस्ट का एरिया कहाँ से कहाँ तक है। देखिए ये है मिडिल ईस्ट, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये तो ये तो तुर्कमेनिस्तान, ये पूरा सेंट्रल एशिया था, यहाँ से है मिडिल ईस्ट। इस पूरे एरिया को हम कहते हैं मिडिल ईस्ट। अगर आप वर्ल्ड का मैप देखेंगे, वर्ल्ड का मैप अगर आप देखेंगे तो जो यूरोप है, यूरोप के ईस्ट में ये रीजन आता है, ठीक है। अगर मैं थोड़ा सा पीछे जाऊं, ये रहे, ये रहा दुनिया का मैप, ठीक है। तो ये रहा एशिया, ये यहाँ पे रहा यूरोप, ये रहा अफ्रीका और यहाँ तक जो है ना, यहाँ ये रहा हमारा मिडिल ईस्ट। तो जितने मैप जितने बनाया है या जितने भी मॉडर्न स्टडीज है वो किस किन ने किए, गोरों ने किए, वेस्टर्न स्कॉलर्स ने किए। अब कोई बंदा जो है वो अगर वेस्ट में बैठा है, इधर यूरोप में बैठा है, तो वो यही कहेगा कि भाई जितने भी अरब कंट्रीज हैं वो मेरे ईस्ट में हैं। तो यहाँ पे आप देख सकेंगे कि यहाँ से ये रहा ईस्ट, तो इस वजह से इसको मिडिल ईस्ट कहा जाता है। और ये कहाँ पे बीच में है, उस तरफ एशिया है, उस तरफ यूरोप है और यूरोप के ये ईस्ट में है, इस वजह से इसको मिडिल ईस्ट कहा जाता है। तो उम्मीद है कि ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको समझ में आ गई हो कि इसको मिडिल ईस्ट क्यों कहा जाता है। दूसरा ये है कि आप सब लोगों के जो माइक हैं वो मैंने म्यूट कर दिए हैं, कोई भी बीच में अगर आपका क्वेश्चन होगा तो वो आपने चैट में पूछना है, ठीक है। चले जी, अब आ जाते हैं मिडिल ईस्ट पे। तो जनाब यहाँ से हमारा मिडिल ईस्ट शुरू होता है, ईरान, तुर्की, ऊपर से तुर्की और यहाँ से जी। अगर आप मिडिल ईस्ट को देखेंगे, सबसे पहले पिछली क्लासेस में भी मैंने ये कहा था कि कोई भी रीजन जब हम पढ़ेंगे तो सबसे फर्स्ट पॉइंट हमने ये देखनी है कि उस रीजन को ओशंस कौन कौन से लगते हैं। देखें यहाँ पे है इंडियन ओशन, तो मिडिल ईस्ट को साउथ में एक ही ओशन लगता है, जिसे कहते हैं इंडियन ओशन। और मिडिल ईस्ट के अंदर अरब कंट्रीज़ भी हैं, नॉन अरब कंट्रीज़ भी हैं। अरब कंट्रीज़ तो ये सारे हैं, सऊदी अरब हो गया, ओमान हो गया, यमन हो गया, सीरिया हो गया, इराक, जॉर्डन, ये सारे जितने कंट्रीज़ हैं ये सारे जो हैं अरब कंट्रीज़ हैं। नॉन अरब कंट्रीज़ कौन कौन से हैं? तुर्की। दूसरा नॉन अरब कंट्री कौन सा है, थोड़ा आप गेस करें। इस रीजन के अंदर जो रीजन मैंने जो यहाँ पे जो है ना वो हाईलाइट किया हुआ है इस ड्राइंग लाइन से, ये पूरा रीजन जो है, इस रीजन के अंदर नॉन अरब जो कंट्री है वो कौन सा है, थोड़ा सोचें और देखें। ये जो सर्कल बना हुआ है कलरफुल लाइन, इसके अंदर नॉन अरब कंट्रीज कौन कौन से हैं? देखें इसके अंदर नॉन अरब जो कंट्रीज हैं, एक तो हो गया तुर्की, नॉन अरब कंट्री है, ठीक है, और दूसरा हो गया ईरान। ईरान और तुर्की दोनों जो हैं वो हैं तो मिडिल ईस्ट के अंदर, लेकिन ये दोनों नॉन अरब कंट्रीज हैं, ये बात आप मेरी याद रखिएगा। मिडिल ईस्ट का मतलब ये कतई नहीं है कि उसके अंदर सारे अरब कंट्रीज ही होंगे। मिडिल ईस्ट का मतलब मैंने आपको बता दिया था कि भाई यूरोप के ईस्ट में है और यूरोप और एशिया दोनों के बीच में, इस वजह से इसको मिडिल ईस्ट कहा जाता है। मिडिल ईस्ट के अंदर मेजॉरिटी ऑफ द कंट्रीज जो हैं वो अरब कंट्रीज जरूर हैं, उसके अंदर मुस्लिम कंट्रीज भी हैं सारे, लेकिन वो सारे अरब कंट्रीज जरूर हैं, लेकिन नॉन अरब कंट्रीज भी हैं, जिसमें एक हो गया ईरान और दूसरा हो गया टर्की। तो ये दोनों कंट्रीज जो हैं वो नॉन अरब कंट्रीज हैं, लेकिन उनकी ये जो एरिया जो है वो मिडिल ईस्ट के अंदर आते हैं। दोनों मुस्लिम कंट्रीज हैं, लेकिन ये दोनों जो हैं नॉन अरब कंट्रीज हैं। तो होप के मुस्लिम कंट्रीज और अरब कंट्रीज का डिफरेंस आप सब लोगों को आता होगा। यहाँ पे अगर देख लें तो थोड़ी और अंडरस्टैंडिंग के लिए देखो ना, अब हमें सॉरी इस मैप के अंदर मिडिल ईस्ट लिखा हुआ नहीं है, यहाँ पे है मिडिल ईस्ट, ठीक है, दिस इज मिडिल ईस्ट, ये पूरा ये मैप आ गया, एग्जैक्ट मैप हमारे सामने आ गया कि मिडिल ईस्ट के अंदर कौन कौन से कंट्रीज हैं। तो मिडिल ईस्ट के अंदर जैसे मैंने आपको बताया अक्सर जो हैं कंट्रीज जो हैं वो हैं अरब कंट्रीज, लेकिन उसके अंदर नॉन अरब कंट्रीज भी इसके अंदर हैं। मिडिल ईस्ट के अंदर आप अगर देखेंगे तो टोटल 18 कंट्रीज हैं इसके अंदर। कितने हैं? 18 कंट्रीज, नॉन अरब कंट्रीज भी हैं।
नॉन अरब में एक तो टर्की है और दूसरा ईरान है। टर्की और ईरान जो है वो यहाँ पे नॉन अरब कंट्रीज हैं और इनके अलावा बाकी जितने भी कंट्रीज हैं वो सारे अरब कंट्रीज हैं। अब उनकी गिनती करते हैं कि कौन कौन से कंट्रीज हैं और कौन। देखें सबसे पहले तो Iran, Iran is a non Arab country. Iran का कैपिटल क्या है? तेहरान, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं टर्की पे। टर्की का कैपिटल क्या है? कोई गेस करके बताएगा मुझे कि टर्की का कैपिटल क्या है? आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को इतना तो पता होना चाहिए कि टर्की का कैपिटल क्या है।
अंकारा सर।
स्लाइड आप लोगों को कौन सी शो हो रही है? टर्की का कैपिटल अनार का है। ये आपको स्लाइड शो नहीं हो रही कि जिसमें एशिया मिडिल ईस्ट लिखा हुआ है और सारे कंट्रीज जो हैं वो नज़र आ रहे हैं आपको? उमर ये स्क्रीन तो शेयर की हुई है और ये जो स्लाइड अभी है तो सबको तो शो हो रही है जिसके अंदर ये कंट्रीज, आपको स्लाइड मैप शो नहीं हो रहा जिसके अंदर सारे कंट्रीज हैं मिडिल ईस्ट के, जिसमें बड़ा एशिया लिखा हुआ है रेड कलर का और नीचे मिडिल ईस्ट लिखा हुआ है। बाकियों को तो शो हो रहा है या बाकियों को भी नहीं हो रहा? यार बाकियों को तो शो हो रहा है। अब आप शायद अपना जो नेट कनेक्शन है उसको थोड़ा स्लो है या पता नहीं आपका अटक गया है, बाकियों को तो शो हो रहा है। इरफान आपको शो हो रहा है? जिस मैप शो हो रहा होगा आपको जिसमें मिडिल एशिया लिखा हुआ है लाल कलर का और नीचे मिडिल ईस्ट है। चलें जी, रुके रुके।
अब आपको क्या शो हो रहा है? अब आपको मैप शो हो रहा है? मिडिल ईस्ट का मैप, वर्ल्ड मैप को छोड़ के। चलें वो तो है, लेकिन बाकियों को वर्ल्ड मैप शो हो रहा है अभी। एशिया वाला मिडिल ईस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, ठीक। जैसे जैसे मैं स्लाइड चेंज करूंगा ना तो मैं बताऊंगा कि भाई स्लाइड अभी चेंज है, जब नहीं शो हो तो फिर आप लोगों ने बता देना है। थोड़ा रिस्पॉन्स जल्दी दीजिएगा, ठीक है ना। चलें जी, ठीक है। अभी जो मेरे सामने मैप शो हो रहा है उसमें <clears throat> Asia लिखा हुआ रेड कलर का और उसके नीचे मिडिल ईस्ट लिखा हुआ है। मैं आपको ये बता रहा था कि मिडिल ईस्ट के अंदर ज़्यादातर मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। ठीक है, ठीक। मिडिल ईस्ट के अंदर ज़्यादातर जो है मुस्लिम कंट्रीज़ हैं और इन मुस्लिम कंट्रीज़ में सारे अरब कंट्रीज़ हैं, लेकिन दो ऐसे कंट्रीज़ हैं जो अरब नहीं हैं, जो नॉन अरब कंट्रीज़ हैं। ये अक्सर क्वेश्चन आता है which of the following countries are not Arab countries. हैं तो मुस्लिम लेकिन वो अरब कंट्रीज नहीं है, ईरान एंड टर्की। ठीक है, टर्की का कैपिटल अंकारा है, ईरान का कैपिटल क्या है? तेहरान है। इस स्लाइड के अंदर मैंने कंट्रीज और कैपिटल्स जो है वो उनकी लिस्ट मैंने नहीं लगाई जानबूझ के, क्योंकि वो फिर हम जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे उसके साथ वो नाम लेते जाएंगे। उसके बाद मिडिल ईस्ट के अंदर सबसे बड़ा जो कंट्री है वो है और सबसे इंपॉर्टेंट वो है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया का कैपिटल हम सबको मालूम है रियाद। सऊदी अरब की इंपॉर्टेंस दुनिया में क्यों है? एक तो ऑयल के लिए इंपॉर्टेंस है, दूसरा मुसलमानों का होली साइट है, इस वजह से यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। या उसके बाद यहाँ पे है इराक। इराक का कैपिटल क्या है? बगदाद। ठीक है, उसके बाद है यहाँ पे सीरिया। सीरिया का कैपिटल है दमस्कस। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे ओमान कंट्री है, यमन कंट्री है, यूएई है, कतर है और बहरीन है। तो कहने का मकसद ये है कि ये है हमारा पूरा मिडिल ईस्ट, इसका मैप, इसको आप ध्यान से देखें। ये कलरफुल लाइन जहां जहां से ड्रा हो रही है ना, ये बेटा पूरा मिडिल ईस्ट है। अब मिडिल ईस्ट को साउथ में कौन सा सी लगता है, अभी पहले हमने डिस्कस किया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अरेबियन सी, और अरेबियन सी जो है वो है इंडियन ओशन का पार्ट है। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई मिडिल ईस्ट को जो ओशन लगता है वो है इंडियन ओशन, जो उसको लिंक करता है। आगे चल, अब मैंने स्लाइड चेंज कर ली है और यहाँ पे जो है ना टेक्स्ट लिखा हुआ है पूरा, एरिया, पॉपुलेशन, कंट्रीज, और स्लाइड के साथ साथ यहाँ पे जो है ना कुछ वर्ड्स भी लिखे हुए हैं। तो ये स्लाइड आपको न्यू स्लाइड्स आ गई है, न्यू स्लाइड शो हो रही है जिसमें एरिया, पॉपुलेशन और majority oil producing countries, civilization, ये सारा लिखा हुआ है।
चलें जी, ठीक है। अब ये फैक्ट एंड फिगर्स हैं, कुछ एरिया कितना है। एरिया अमूमन MCQs में आता नहीं है, लेकिन मैं ये लिख देता हूँ क्योंकि सिंध Public Service Commission का कोई पता नहीं है कहाँ से पूछ ले, ठीक है। एरिया आप देख सकते हैं seven two zero seven five seven five kilometre square, population three seventy one million peoples, ठीक। कंट्रीज टोटल एटीन है और इस एटीन के अंदर अभी मैंने आपको बताया कि सिक्सटीन कंट्रीज जो है ना वो क्या है, मुस्लिम कंट्री, सॉरी अरब कंट्रीज है, दो जो है नॉन अरब कंट्रीज है, ईरान और टर्की। दूसरा ऑलमोस्ट 95% पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम है। इस एरिया की इंपॉर्टेंस इस वजह से भी है कि सारे कंट्रीज जो है ना अमूमन ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं। दुनिया में आप सबको पता है कि ऑयल जो कमोडिटी है वो बहुत इंपॉर्टेंट कमोडिटी है। तो ये सारे कंट्रीज जो हैं ये ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है और यहाँ पे सऊदी अरब है जो तो सबसे बड़ा दुनिया का ऑयल प्रोड्यूसिंग एंड एक्सपोर्टिंग कंट्री है। तो ऑयल के हिसाब से इस एरिया की इंपॉर्टेंस सबसे ज्यादा है। दूसरा यहाँ पे दुनिया की फर्स्ट सिविलाइजेशन है, कौन सी बेटा? दुनिया की फर्स्ट सिविलाइजेशन मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन जो यहाँ पे इराक में है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन जो है ना वो किस रीजन में है, तो आपने देख लेना है कि मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन जो है वो इराक में है, बगदाद के करीब। उसके अलावा इस पूरे रीजन के अंदर बहुत सारे ऐसे, बहुत सारे ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं जो चल रहे हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स जो इश्यूज हैं दुनिया में, जंगें जो हैं वो यहाँ पे चल रही हैं। सबसे पहला इशू इसराइल और फलस्तीन के बीच में है, वो तो एक पुराना इशू है, हम सब लोग बचपन से जानते आ रहे हैं और सारे ही पढ़े लिखे लोगों को पता है इसराइल और फलस्तीन का इशू क्या है। अच्छा, आप बता सकते हैं कि इसराइल में कौन से मजहब के लोग रहते हैं? इसराइल में कौन से मजहब के लोग रहते हैं? इसराइल, हाँ तसव्वुर, welcome. इसराइल के अंदर ज्यूज रहते हैं और फलस्तीन, फलस्तीन में आपको सबको पता है मुस्लिम कंट्री है। उसके बाद यहाँ पे चलें ठीक है। अच्छा, अब मैं स्लाइड चेंज कर रहा हूँ, वापस मैप की तरफ जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैप आ गया है। मैंने आप सबको अभी कहा कि इस रीजन के अंदर बहुत सारे ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं जो यहाँ पे चल रहे हैं। सबसे पहला कॉन्फ्लिक्ट तो यहाँ पे चल रहा है ना, इसराइल और फलस्तीन के बीच में। उसके बाद सेकंड जो कॉन्फ्लिक्ट वो चल रहा है, कॉन्फ्लिक्ट कह दे मतलब जंग तो नहीं चल रही है, लेकिन इन दोनों कंट्रीज के हमेशा हालात एक दूसरे से अच्छे नहीं होते। एक है ईरान और दूसरा है सऊदी अरेबिया। तो दूसरा कॉन्फ्लिक्ट ये है ईरान और सऊदी अरब का। उसके बाद एक तीसरी जंग यहाँ पे चल रही है इस पूरे खित्ते के अंदर, वो है यमन। आप न्यूज़ अगर फॉलो कर रहे हैं या अखबार पढ़ रहे हैं तो आप देखते होंगे कि यमन सिविल वॉर चल रही है। यमन के अंदर सिविल वॉर का मतलब ये होता है कि जब एक मुल्क, एक मुल्क के अंदर लोग एक दूसरे से लड़े तो उसको सिविल वॉर कहते हैं। खुदा न खास्ता अगर सिंध के अंदर ही कुछ लो, लोग एक दूसरे से लड़ पड़े, फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूँ कि पठान और सिंधी का कोई झगड़ा हो जाए या पंजाबी और पठान का कोई झगड़ा हो जाए तो इसे सिविल वॉर कहते हैं। सिविल वॉर का मतलब ये होता है कि मुल्क के अंदर लोग एक दूसरे से लड़ना शुरू हो जाएं, और वॉर का मतलब ये होता है कि जब दो मुल्क एक दूसरे से लड़ें, ठीक है। तो ये क्लियर होगा आपको कि सिविल वॉर का मकसद क्या है। तो एक तो सिविल वॉर यमन में यहाँ पे चल रही है, ठीक। दूसरा एक और सिविल वॉर यहाँ पे चल रही है, वो है सीरिया के अंदर। सीरिया का कैपिटल है दमस्कस। और तीसरी जो वॉर चल रही है चल रही है वो है सीरिया के अंदर। तो अभी एक तो इसराइल फ़लस्तीन का इशू चल रहा है, हमने देखा। दूसरा सऊदी और ईरान की कोल्ड वॉर चल रही है। जंग इन दोनों के दरमियान नहीं है, लेकिन इन दोनों के दरमियान हालात कशीदा ही होते हैं हमेशा। दूसरा यमन, यमन के अंदर सिविल वॉर चल रही है। चौथा सीरियन सिविल वॉर, सीरिया शाम जिसे आम हरूफ में कहा जाता है, शाम के अंदर भी सिविल वॉर चल रही है। वो सिविल वॉर क्यों चल रही है? क्योंकि वहाँ पे शिया और सुन्नी हैं, वो दोनों एक दूसरे से लड़ रहे हैं। तो ये तो ये मेजर कॉन्फ्लिक्ट हैं इस रीजन के अंदर। उसके बाद ईरान और इसराइल का भी इशू है। अभी कल आपने पढ़ा होगा कि ईरान के अंदर ड्रोन अटैक किया है इसराइल ने। थोड़ा मैप की तरफ आ जाते हैं पीछे, देखें ये रहा ईरान। ये मैंने ईरान के नक्शे के ऊपर टिक किया है, ये टिक आपको नजर आ रहा है। ये रहा ईरान और ये रहा इसराइल, ठीक है। आप देख सकते हैं कि इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है, ये तो हजारों किलोमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। यहां से देखें ना, इसराइल से अगर आप चलें ईरान तक तो इन दोनों के बीच में हजारों किलोमीटर का डिस्टेंस है। कल न्यूज आई है कि इसराइल ने ड्रोन अटैक किया है ईरान के ऊपर। तो इससे आप अंदाजा अंदाजा लगा सकते हैं कि इसराइली टेक्नोलॉजी में और मिलिट्री में कितने आगे हैं दुनिया में। अच्छा, इस न्यूज़ के बाद क्वेश्चन ये आ सकता है कि भाई ईरान और इसराइल का एक दूसरे दोनों दूसरे के साथ जो है ना हालात सही नहीं है, तो किस कंट्री ने किस पे ड्रोन अटैक किया था? इसराइल ने ड्रोन अटैक किया है ईरान पे। I repeat के इसराइल से ड्रोन उड़ा है और उसने अटैक कहाँ पे किया है? ईरान पे। तो ये अभी कल अटैक हुआ है। तो इस न्यूज़ से रिलेटेड MCQs ऐसे ही आते हैं कि किसी भी न्यूज़ के अंदर जो इन्वॉल्व कंट्री थे ना, वो कंट्री कौन कौन से थे, तो MCQs उनसे रिलेटेड आते हैं, ठीक है। इसराइल का कैपिटल है तेल अवीव और ईरान का कैपिटल क्या है? तेहरान। और ईरान और इसराइल के भी हालात जो है ना एक दूसरे से रिलेशन इन दोनों के सही नहीं है और हमेशा कशीदे ही हालात होते हैं जंग की तरह। दूसरा ये अब मैंने स्लाइड चेंज कर ली है जिसके अंदर आपको एरियाज नजर आ रहे होंगे, जिसमें मैंने ये Persian Gulf, Oman Gulf, Red Sea, Gulf of Aden, Suez Canal, Dead Sea, ये सारा लिखा हुआ है, नजर आ रहा है ना आपको? ऐसा ना होगा मैं स्लाइड चेंज करके पढ़ाता रहूं और आप लोगों को नजर ही ना आए, तो ये थोड़ा ना स्लाइड अभी चेंज है।
नहीं सर, नजर आ रहा है, नजर आ रहा है सर।
चलें जी। उसके बाद ये तो हो गया कि भाई कॉन्फ्लिक्ट इस रीजन में कौन कौन से हैं। अब एक और MCQs आता है कि भाई हर रीजन के अंदर, जैसे पहले हमने पढ़ा था कि कोई Straits होते हैं, कोई मशहूर जगहें होती हैं। आप जब भी MCQs की तैयारी करेंगे या कारवान का बुक अगर आप लोग खोलेंगे तो उसके अंदर पोर्शन होंगे ऐसे, जिसमें Straits होंगे, गल्फ होंगे, पेनिनसुला होंगे। अब तीनों का, इन तीनों का बेसिक डिफरेंस क्या है वो समझते हैं। देखिए, पेनिनसुला का मतलब ये होता है कि तीन जगह से पानी हो और एक साइड पे जमीन हो, तो उस जमीन के टुकड़े को हम कहते हैं कि भाई ये पेनिनसुला है। यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे पानी है ब्लू कलर का, यहाँ पे पानी है ब्लू कलर का, और यहाँ पे नीचे अरेबियन सी, इंडियन ओशन के अंदर भी पानी है। तो तीन साइड पे वाटर बॉडीज है, लेकिन यहाँ पे अगर ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये पूरी जमीन है, जॉर्डन, इराक, और यहाँ यहाँ से आप देखेंगे ना ये पूरा लैंड है। लेकिन इस तरफ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ भी वाटर है, पर्शियन गल्फ, इस तरफ से आप देखेंगे तो रेड सी है, और यहाँ पे नीचे क्या है, अरेबियन सी है। तो तीन तरफ से पानी हो और एक तरफ से जमीन हो तो उसको हम क्या कहते हैं, पेनिनसुला। ठीक, अब जा, आ जाते हैं इधर कि पेनिनसुला किसे कहते हैं। थ्री साइड वाटर और वन साइड जो लैंड होती है उसको हम कहते हैं पेनिनसुला। और अरेबियन पेनिनसुला जो है दुनिया का सबसे बड़ा पेनिनसुला है। अरेबियन पेनिनसुला है जो दुनिया का लार्जेस्ट पेनिनसुला है, और पेनिनसुला ये जो है ये इस रीजन के अंदर आता है। ये देखिए ना, ये ये पूरा यहाँ से सीरिया से लेके यमन तक, इस पूरे को ये नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट, ये रेड सी और पर्शियन गल्फ के बीच में ये जो क्रॉस बना हुआ है, ये पूरा जो है इस पूरे को हम कहते हैं ये है पेनिनसुला, अरेबियन पेनिनसुला। तो एक ये क्वेश्चन आएगा कि in which region Arabian Peninsula falls in, Arabian Peninsula is in Middle East. और दुनिया का सबसे बड़ा पेनिनसुला कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा जो पेनिनसुला है वो है अरेबियन पेनिनसुला। उसके बाद आ जाते हैं दुनिया के अंदर एक और होता है गल्फ। ये सारे सेक्शन आप चौधरी नजीब की बुक के अंदर जाएंगे तो वहां पे बने हुए हैं। क्या है? गल्फ। अच्छा, गल्फ में ये है कि पानी होगा, वाटर, surrounded by land. अब आप कहोगे ये कैसे? तो ये भी मैप के अंदर हम देखते हैं कि वाटर सराउंडेड बाय लैंड उसे कहते हैं गल्फ। यहाँ पे आप आ जाएं, गल्फ उसे कहते हैं कि कोई भी ऐसी वाटर बॉडीज हो जिसके तीन साइड पे जमीन हो, वाटर सराउंडेड बाय लैंड। यहाँ पे आप देखें ये है पानी, इस पानी को हम कहते हैं पर्शियन गल्फ। अच्छा, पर्शियन किस वजह से कहते हैं? आप मुझे बताएं कि पर्शिया किसका नाम है? एक ऐसा मुल्क है जिसको पर्शिया भी कहा जाता है, फारिस, आम हुरूफ में हम इसको फारिस भी कहते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये पर्शियन गल्फ जो है ये किस, पर्शिया किस मुल्क को कहा जाता है? कोई आइडिया है? कोई तुक्का ही लगा दो। नहीं नहीं, इराक को नहीं कहा जाता। जी बिल्कुल, वेल वेरी गुड, ईरान को कहा जाता है पर्शिया। ये रहा ईरान, ईरान को हम फारस भी कहते हैं और अंग्रेजी में इसको पर्शिया भी कहते हैं। तो ईरान की कोस्टल बॉर्डर पे ये जो वाटर बॉडी है इसको कहती है, इसको कहते हैं पर्शियन गल्फ। और गल्फ का मतलब ये होता है कि कोई भी ऐसी वाटर बॉडी जिसके तीन साइड पे जमीन हो, वन टू थ्री। तो आप देख सकते हैं कि तीनों साइड पे यहाँ पे लैंड है, तीनों साइड पे लैंड है, और लेकिन ये चौथा साइड है जो इसका खुला हुआ है। तो a water body surrounded by land, एक वाटर बॉडी जो सराउंडेड बाय लैंड के हो लेकिन तीन साइड उसकी लैंड हो और एक साइड खाली हो, तो उसको हम गल्फ कहते हैं। तो मिडिल ईस्ट के अंदर एक इंपॉर्टेंट गल्फ है जिसको कहते हैं हम पर्शियन गल्फ। नहीं, स्ट्रेट नहीं है। देखिए स्ट्रेट और इसमें फर्क है। वो क्या फर्क है? स्ट्रेट, आप स्ट्रेट क्यों नहीं कहते हम इसको? ठीक है, स्ट्रेट इसलिए नहीं कहते, स्ट्रेट का मतलब ये होता है कि narrow land of a water. ये रहा आपका स्ट्रेट, स्ट्रेट ये है। ओ, ये जो अभी मैंने स्मॉल छोटी ब्लैक लाइन बनाई है, ये नजर आ रही है आपको, ये कर्व वाली तसव्वुर।
ये लाइन आपको नजर आ रही होगी तसव्वुर, ये जो लाइन है ना, ये छोटी सी, इसको स्ट्रेट कहते हैं। स्ट्रेट का मतलब एक होता है कि पतली गली, पानी की पतली गली और जिसके दोनों तरफ एक बड़ी वाटर बॉडीज हो। देखे ना, ये देखो यहाँ पे गल्फ ऑफ ओमान है और यहाँ पे गल्फ ऑफ पर्शिया है, पर्शियन गल्फ है। आपने कंफ्यूज नहीं होना, गल्फ का मतलब भी है ना पानी ही होता है। ये वाटर बॉडीज के दो मुख्तलिफ नाम है, ओशन, सी, गल्फ, ठीक है, स्ट्रेट। तो ये है गल्फ। आप ये देखेंगे ये पतली गली है, तो पानी की छोटी गली जिसके दोनों तरफ बड़ी वाटर बॉडीज हो, Gulf of Oman, Gulf of Persia. तो ये छोटी जो पानी की गली है ना, इसको स्ट्रेट कहते हैं। लेकिन गल्फ खुद क्या है? गल्फ का मतलब देखें ना, गल्फ का मतलब होता है खिला, खाली जगह। अगर आप इसकी लिटरल मीनिंग देखें ना, गल्फ का मतलब होता है खिला और खाली जगह। तो आप देख सकते हैं कि तीन साइड पे, ये देखो तीन साइड पे ये क्या है, इधर इधर और इधर जमीन है और बीच में एक खाली है। तो यहाँ पे खिला आ गया और खाली चीज इम्पटीनेस आ गई, तो इसको गल्फ कहते हैं। और यहाँ पे पानी है तो इस वजह इसको पर्शियन गल्फ कहते हैं। तो ये अक्सर MCQs आता है कि पर्शियन गल्फ कहाँ पे है, Middle East में है। दूसरा इससे रिलेटेड MCQs ये आएगा कि पर्शियन गल्फ जो है ना किन दो बड़े कंट्रीज के बीच में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो पर्शियन गल्फ है इसके ऊपर एक तरफ ईरान है ईस्ट की तरफ और वेस्ट की तरफ सऊदी अरेबिया है, ठीक है। तो ये जो हमारा जो पर्शियन गल्फ है ना, which is in between Iran and Saudi Arabia. इसको पर्शियन गल्फ इसलिए कहा जाता है कि ईरान की जो कोस्टल एरिया है ना वो इसको लगता है कोस्टल बेल्ट, ठीक है। तो इस वजह इसको पर्शियन गल्फ कहा जाता है। और पर्शियन गल्फ किन दो कंट्रीज के बीच में है, ईरान एंड सऊदी अरेबिया के बीच में। यहाँ के बीच में और छोटे छोटे कंट्रीज भी हैं, बहरीन हो गया, कतर हो गया, कुवैत हो गया, इराक हो गया। अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि which of the following countries does not linked to Persian Gulf, तो आपने ये नक्शा जहन में याद रखना है कि यहाँ पे ईरान है, इराक है, कुवैत है, सऊदी अरब है, बहरीन है, कतर है और यूएई है। ओमान नहीं है, ठीक है। Oman is not part of Persian Gulf, ये आपने याद रखना है। अक्सर MCQs को बुलाने के लिए आ जाता है। ओमान और यमन जो है ना वो पर्शियन गल्फ के पार्ट नहीं है, क्योंकि ये यहाँ पे नीचे रहे और इनका दूर दूर तक पर्शियन गल्फ से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि पर्शियन गल्फ इनसे बहुत दूर है। पर्शियन गल्फ के नज़दीक कौन कौन से कंट्रीज है? यूएई, कतर, सऊदी अरब, बहरीन, कुवैत और Middle East, ईरान और इराक। दूसरा, दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये पर्शियन गल्फ इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि दुनिया का जितना भी ऑयल है उसका फोर्टी परसेंट जो है ना वो यहाँ से ट्रेवल करता है। अब सब लोगों को पता है कि ये सारे अरब कंट्रीज जो है ना ये ऑयल को एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक। तो जहां से ऑयल होगा तो लाजमी बात है वो चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होगी। तो पर्शियन गल्फ की इंपॉर्टेंस इस वजह से है कि दुनिया का फोर्टी परसेंट जो ऑयल है वो यहाँ से इंपोर्ट होता है पूरी दुनिया के अंदर, ठीक। यहाँ तक कोई चीज़ अगर कंफ्यूजन हो तो बता दें, नहीं तो फिर आगे चलते हैं। चलें आगे चलें।
जी। अभी स्लाइड मैंने चेंज कर दी है, अभी तक हमने पर्शियन गल्फ पढ़ा है, उसके बाद आया इंपॉर्टेंट एरिया यहाँ पे आते हैं गल्फ ऑफ ओमान। वापस चलते हैं नक्शे की तरफ। जिस तरह हमने पर्शियन गल्फ पढ़ा था उसी तरह हम पढ़ेंगे gulf of Oman. Gulf of Oman, gulf का कंसेप्ट मैंने अभी आपको बता दिया थोड़ी देर पहले कि गल्फ का कंसेप्ट क्या होता है। कंसेप्ट और ओमान, इस गल्फ ऑफ ओमान इसलिए कहा जाता है इसको क्योंकि गल्फ ऑफ ओमान इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो गल्फ है ये किसके नज़दीक है? ओमान के। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा ओमान। तो ओमान के आगे जो गल्फ है वो गल्फ ऑफ ओमान है। और गल्फ ऑफ ओमान किसको लगता है? पाकिस्तान, ईरान और ओमान को। पाकिस्तान, ओमान, सॉरी ये रहा पाकिस्तान, ये ऊपर ईरान और नीचे ओमान। तो गल्फ ऑफ ओमान किन कंट्रीज के बीच में है? पाकिस्तान, ईरान और ओमान। इन तीनों कंट्रीज के बीच में है गल्फ ऑफ ओमान। और गल्फ ऑफ ओमान के एक तरफ इंडियन सी है, अरेबियन सी, और एक तरफ क्या है? Persian Gulf. दूसरा मिडिल ईस्ट के अंदर एक और इम्पोर्टेंट चीज है जो अक्सर क्वेश्चन में अक्सर जो है MCQs के अंदर आता है कि भाई वेयर is red सी। ये रहा आपका रेड सी। तो Red Sea is between Asia and Africa. ये रहा एशिया, ये रहा अफ्रीका। तो रेड सी जो है वो किन दो कॉन्टिनेंट्स को डिफरेंट करता है, अलग अलग करता है, सॉरी सेपरेट करता है, एशिया एंड अफ्रीका को। ये रहा आपका रेड सी, ये बीच में रेड सी के ऊपर यहाँ पे इजिप्ट है और नीचे यहाँ पे अगर आप आ जाएंगे तो नीचे यहाँ से जो है ना अरेबियन सी है, इसके आगे से ना यहाँ से ये अरेबियन सी है, ऊपर आपको इजिप्ट मिलेगा, ये बीच में इसको रेड सी है। और ये किन दो कंट्रीज को, सॉरी कॉन्टिनेंट्स को सेपरेट करता है? एशिया एंड अफ्रीका को। ये आप याद रखें कि रेड सी जो है ना दो कॉन्टिनेंट्स को सेपरेट करता है, एशिया एंड अफ्रीका को। अच्छा, ये नई स्लाइड आपको नजर आ रही है पर्शियन गल्फ की, स्लाइड विजिबल हो रही है? इस पे लिखा हुआ है कि मैप ऑफ पर्शियन गल्फ। तो सबर स्लाइड विजिबल हो रही है पर्शियन गल्फ वाली?
ठीक है, तो ये पीछे हमने थोड़ा डिस्कस किया था कि पर्शियन गल्फ क्या है क्या नहीं है। ये जनाब है पर्शियन गल्फ, ठीक है। Persian Gulf is located between Middle East and Arabian Peninsula, between Iran and Arabian Peninsula. वही बात कि ये ईरान आ गया, ये अरेबियन पेनिनसुला आ गया इस तरफ, यहाँ पे बीच में पर्शियन गल्फ है। It is extension of Indian Ocean, क्योंकि ये आगे इंडियन ओशन में जाके गिरता है। It narrows at mouth to Strait of Hormuz, ये वही बात वो तसव्वुर वाली आ गई। ये रहा आपका स्ट्रेट, ये पतली गली जो दो वाटर बॉडीज को मिलाती है, पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान को, ठीक। Very important, forty percent of world oil जो है यहाँ से जाता है। यहाँ पे जो है ना पर्शियन गल्फ से रिलेटेड एक काउंसिल है, जीसीसी, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। इसके मेंबर कौन कौन से हैं? Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar and UAE, ठीक है। ये एज इट इज क्वेश्चन आता है कि जीसीसी के मेंबर कौन कौन से हैं। ये सारे मेंबर्स जो है ना जीसीसी के हैं, ये सारे, इसमें Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar and UAE. तो ये आपका जनाब हो गया पर्शियन गल्फ। लोकेशन आपको पता चल गई, कंट्रीज का पता लग गया और एक ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे। और ये याद रखिएगा कि पर्शियन और गल्फ काउंसिल जो है ना, जीसीसी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, इसके अंदर ईरान नहीं है। इसकी सिंपल ट्रिक आप मैं बता दूं कि ईरान है शिया कंट्री और ये सारे कंट्रीज जो है ना, ये सारे दूसरे, ये सारे कंट्रीज जो है ना, ये सारे सुन्नी कंट्रीज है। तो आप देख सकते हैं कि इराक भी शिया कंट्री है, तो इराक और ईरान दोनों जीसीसी में नहीं है। जीसीसी प्योरली एक सुन्नी काउंसिल है, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, जिसमें सारे शिया कंट्रीज हैं और सुन्नी कंट्रीज नहीं है, सॉरी सुन्नी कंट्रीज हैं, शिया कंट्रीज नहीं है ईरान और इराक। तो ये MCQs आ सकता है, which of the following countries not part of GCC, तो ईरान या इराक ये दोनों यहाँ पे नहीं है। अब आगे चलते हैं गल्फ ऑफ एडन। जिस तरह पर्शियन गल्फ था इसी तरह गल्फ ऑफ एडन भी है। पर्शियन गल्फ जो उस तरफ था सऊदी अरब के ईस्ट में, ऐसे ही है। यहाँ पे देखें, यहाँ पे था आपका पर्शियन गल्फ, ये रहा सऊदी अरेबिया। तो इसके क्या है, ये सऊदी अरब के ईस्ट में है। अब हम जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं गल्फ ऑफ एडन, जो यहाँ पे नीचे यमन के नीचे, ठीक है। तो अभी चलते हैं गल्फ ऑफ एडन की तरफ। ये है गल्फ ऑफ एडन यहाँ पे, सॉरी ये है गल्फ ऑफ एडन यहाँ पे। It is a deep water gulf of Indian Ocean, ये भी इंडियन ओशन का पार्ट है। लोकेटेड बिटवीन यमन, ये ये लोकेशन इसकी कहाँ पे है? इसके नॉर्थ में आपको यमन मिलेगा, ठीक है, इसके साउथ में आपको सोमालिया मिलेगा, इसके ईस्ट में आपको अरेबियन सी या इंडियन ओशन मिलेगा। Important shipping waterway is a majority of European oil imports using route via Suez Canal. आपने बस इतना याद रखना है कि गल्फ ऑफ एडन है कहाँ, ये आप देख सकते हैं यमन के नीचे है, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूरोप का सारा ऑयल जो है ना वो इस यहाँ से आगे जाता है। यहाँ MCQs यही आएगा कि where is Gulf of Aden, तो आप अपने याद रखना है कि यमन के नीचे है, यमन के साउथ में है। और यहाँ पे ये रेड सी, और इंडियन ओशन को एक दूसरे से मिलाता है। ठीक है, Red Sea and Indian Ocean को एक दूसरे से मिलाता है। ये है गल्फ ऑफ एडिन। उसके बाद आते हैं रेड सी पर। अभी मैंने पहले आपको रेड सी बताया वैसे ही, ये है हमारा रेड सी। रेड सी की इंपॉर्टेंट इसलिए है कि ये दो बड़े कॉन्टिनेंट को जो है सेपरेट करता है, एशिया और अफ्रीका को। और रेड सी मिलाता किस किस को है? यहाँ पे ऊपर है इजिप्ट का सुएज कैनाल और नीचे से यहाँ पे जो अभी हम पढ़ के आए हैं बेटा गल्फ ऑफ एडिन। तो गल्फ ऑफ एडिन को सुएज कैनाल से कौन मिलाता है? रेड सी। ये पूरा रेड सी। रेड सी इसको इस वजह से कहा जाता है कि यहाँ पे लाल कलर के पत्थर हैं, जो भी पत्थर हम अंगूठियों में भी पहनते हैं ना अक्सर, वो यहाँ से भी निकलते हैं। तो ये है रेड सी। रेड सी दो बड़े कॉन्टिनेंट्स को अलग अलग करता है, कौन कौन से हैं? एशिया एंड अफ्रीका को। और ये किन चीजों को मिलाता है? यहाँ पे Gulf of Aden Indian Ocean को, और ऊपर जाएंगे तो सुएज कैनाल को, इन दोनों को एक दूसरे से मिलाता है। ये जो MCQs आएंगे ना रिलेटेड, वो मैंने यहाँ पे बोल्ड करके लिखे हुए हैं, हमने डीप में इसको नहीं पढ़ना है, आपने बस इतना याद रखना है कि इसकी लोकेशन कहाँ कहाँ पे है। दूसरा जनाब आ गया सिनाई पेनिनसुला। जिस तरह अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि पेनिनसुला क्या होता है, पेनिनसुला एक लैंड, बॉडी ऑफ लैंड है, जमीन है जिसके तीन तरफ से पानी होगा, एक तरफ से जमीन होगी, एक तरफ से पानी, एक तरफ से पानी, एक तरफ, वन टू थ्री, तीन तरफ से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पानी है, इधर से इधर तक पानी, और एक तरफ से यहाँ पे क्या है, जमीन है। और वो जमीन किसकी तरफ है? वो है इसराइल की तरफ, ईस्ट में, इसराइल कह लें या फलस्तीन कह लें, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ से इसराइल है और यहाँ से आप देख सकते हैं कि नीचे पानी है, इधर इधर पानी है, और सॉरी इस तरफ भी यहाँ नीचे थोड़ा पानी है, ये यहाँ पे तो जमीन पे मैंने टिक लगा दिया, इसको आप छोड़ दें, ठीक। तो तीन तरफ से पानी है और एक तरफ से जमीन है, इस वजह इसको पेनिनसुला कहा जाता है। और इजिप्ट में ये फॉल होता है, इसको सिनाई पेनिनसुला कहते हैं हम, ये रहा, इसको सिनाई पेनिनसुला कहा जाता है, ठीक है, is a part of Egypt. और ये लैंड ब्रिज है एशिया और अफ्रीका के बीच में। जैसे कि आप सबको पता है कि इजिप्ट जो है वो अफ्रीका में है और यहाँ से ये इस साइड से ये क्या है, एशिया है। जिस तरह रेड सी एशिया और अफ्रीका को अलग अलग कर रहा था, इसी तरह सिनाई पेनिनसुला है वो एशिया और अफ्रीका को मिला रहा है। और ऐसे भी एक क्वेश्चन आ सकता है कि इजिप्ट कौन सा ऐसा कंट्री है जो आधा एशिया में है और आधा अफ्रीका में है, तो वो है इजिप्ट। और अगर MCQs आ जाए कौन सा ऐसा कंट्री है जो आधा यूरोप में है और आधा एशिया में है, तो वो है टर्की। वो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आप देखें इजिप्ट है, इजिप्ट का एक छोटा सा हिस्सा ये जो है इजिप्ट का, ये एशिया के अंदर आता है और ये एज ए लैंड ब्रिज है जो कनेक्ट करता है एशिया को इजिप्ट के साथ। सिनाई पेनिनसुला के अठारह में इसकी इनॉग्रेशन हुई। ये dates as it is MCQs के अंदर आती हैं, ये आप देख लें। अठारह में और एक सौ तिरानवे किलोमीटर इसकी लेंथ है। और ये कनेक्ट करता है जनाब रेड सी को मेडिटेरियन सी के साथ। ये है रेड सी और ये है मेडिटेरियन सी और इनको जो कनेक्ट करता है वो है ये। और ये बीच में सिनाई पेनिनसुला है जो इन दोनों को कनेक्ट करता है। और यहाँ पे छोटा सा सुएज कैनाल है। कैनाल का मतलब क्या होता है? पतली गली जो है पानी की कि जहाँ से शिप्स गुजर सकें, ठीक है। तो इसको छोटा सा यहाँ पे जो सुएज कैनाल है ये रहा, ये रहा सुएज कैनाल जहाँ पे शिप्स गुजरती हैं। सुएज कैनाल जो है वो अठारह सौ उनहत्तर में इनॉग्रेशन हुई और 193 किलोमीटर इसकी जो है लेंथ है। दूसरा मिडिल ईस्ट के अंदर, अब लास्ट में आ जाते हैं, मिडिल ईस्ट के अंदर सिर्फ दो बड़ी नहरें हैं, नहरें फुरात और नहरें दजला, ठीक है, जिसको हम उर्दू में कहते हैं फुरात और दजला, और ये अंग्रेजी में आप यूफ्रेट्स और टाइगरिस, यूफ्रेट्स एंड टाइगरिस, बहुत ये दोनों रिवर्स जो है ना, ये दोनों रिवर जो चलती हैं वो इराक में चलती हैं। आपने बस इतना।